हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। दोस्तों देखिए मेरे पास एक एलईडी बल्ब है दोस्तों, जो कि हमारा जो है नाइन वाट का है। दोस्तों यहाँ से जो है देख सकते हो आप, ठीक है। और दोस्तों ये हमारा जो है नहीं जल रहा है, ख़राब हो चुका है। तो चलिए दोस्तों इसको जो है एक बार मैं आप लोग को जो है पावर देकर दिखाता हूँ। दोस्तों वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहिएगा। इसको दोस्तों ऐसा रिपेयरिंग करके आप लोग को जो है दिखाऊंगा, बिल्कुल दोस्तों नए जैसे चलेगा। तो चलिए दोस्तों इसको जो है एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा ये जो है ख़राब हो चुका है या फिर जल रहा है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों जहाँ पे लगा था वहाँ पे तो नहीं जल रहा था। तो दोस्तों देखिए ये हमारा जो है 220 वोल्ट एसी सप्लाई है। अब दोस्तों इसको जो है मैं सीरीज में कनेक्ट किया हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए लगा रहा हूँ तो दोस्तों देखिए हमारा जो है बल्ब नहीं जल रहा है, लेकिन दोस्तों देखिए यहाँ पे जो है हमारा स्पार्क हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें जो है यही फॉल्ट है, हमारा जो है नहीं जल पा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों इसको जो है किस प्रकार से दोस्तों स्टेप बाय स्टेप जो है आपको रिपेयरिंग करना है। दोस्तों वीडियो में जो है लास्ट तक बने रहिएगा, बिल्कुल दोस्तों नए जैसे चलेगा। मैं जो ट्रिक बताऊंगा उसके माध्यम से दोस्तों आप जो है अगर रिपेयरिंग करते हो तो ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसको जो है एक बार ओपन करके देखते हैं। तो दोस्तों देखिए इसको जैसे ही मैंने ओपन किया दोस्तों देखिए एक एलईडी बल्ब दोस्तों देखिए यहाँ से जो है हमारा एक ख़राब हो चुका है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि दोस्तों हमारा जो है ये बल्ब को दोस्तों हमको जो है चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए एक बार क्या करूँगा दोस्तों, इसमें जो है पावर देता हूँ, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे जो है वोल्टेज हम जो है चेक करेंगे, यहाँ पे दोस्तों शॉर्ट करके देखेंगे। अगर हमारा जो है यहाँ पे अगर स्पार्क हो रहा है तो दोस्तों हम जो है सीधा ये जो है बल्ब को दोस्तों नया लगाएंगे। उसके बाद दोस्तों हमारा जो है सेट ओके हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों इसमें जो है मैं देखिए हमारा जो है 220 वोल्ट दोस्तों एसी सप्लाई है, जो कि दोस्तों मैंने इसको जो है सीरीज में कनेक्ट किया है। चलिए इसमें दोस्तों कनेक्ट करते हैं इसको। अब दोस्तों देखिए मैं इसको जो है कनेक्ट कर दिया हूँ, ठीक है। चलिए इसको जो है पावर ऑन करता हूँ मैं। तो दोस्तों देखिए मैं इसमें जो है पावर ऑन कर दिया हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो हमारा जो है स्पार्क हो रहा है, ठीक है। अब चलिए दोस्तों इसको जो है इन दोनों टर्मिनल पे शॉर्ट करके देखते हैं कि हमारा जो है स्पार्क हो रहा है कि नहीं। तो दोस्तों देखिए ये हमारा देखिए प्रॉपर दोस्तों यहाँ पे जो है स्पार्क जनरेट हो रहा है। इसका मतलब है कि दोस्तों हमारा जो है पावर सप्लाई बिल्कुल सही है। तो चलिए दोस्तों इसमें जो है मैं क्या करूँगा, एक दोस्तों देखिए ये वाला जो है मेरे पास नया है। देखिए दोस्तों फाइव एट फोर नाइन, इसमें भी देखिए दोस्तों five eight four nine same to same है दोस्तों। तो चलिए इसको निकालते हैं और दोस्तों ये जो नया वाला है उसको इसमें जो है लगाते हैं। तो दोस्तों पहले जो है मैं इसका जो है पावर ऑफ कर देता हूँ। अब दोस्तों इसको जो है निकालने के लिए आपको जो है दो स्क्रू दोस्तों इसमें जो है कनेक्ट किया हुआ हूँ। तो दोस्तों उन दोनों स्क्रू को दोस्तों आपको जो है निकाल लेना है।
तो दोस्तों देखिए एक को जो है मैं यहाँ पे निकाल दिया और दोस्तों लगता है ये हमारा जो है दूसरा वाला। चलिए दोस्तों इसको जो है निकालता हूँ और आप लोग को जो है दिखाता हूँ। दोस्तों देखिए यहाँ से जो है मैं इसका स्क्रू निकाल दिया हूँ। अब चलिए दोस्तों इसका जो है सोल्डिंग को भी निकाल देते हैं। दोस्तों ध्यान रहे हमारा जो है पॉजिटिव नेगेटिव दोस्तों मिस्टेक नहीं होना चाहिए, ठीक है, दूसरे जब बल्ब में लगाऊंगा तब, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ये हमारा जो है पॉजिटिव टर्मिनल है और दोस्तों ये हमारा जो है नेगेटिव टर्मिनल है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं आप जो है पॉजिटिव नेगेटिव दोस्तों इसमें भी लिखा है। अब दोस्तों देखिए इसमें भी दोस्तों देखिए positive negative same to same है। तो चलिए दोस्तों इसमें जो है मैं सोल्डिंग करता हूँ और आप लोग को जो है दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं इसको जो है सोल्डिंग कर दिया हूँ, देखिए पॉजिटिव नेगेटिव टर्मिनल पे। अब चलिए दोस्तों इसमें जो है स्क्रू को भी जो है नहीं लगाया हूँ। एक बार दोस्तों पावर ऑन करके देखते हैं कि हमारा जो है बल्ब ग्लो होता है कि नहीं होता है। तो दोस्तों देखिए इसको जो है मैं पावर ऑन कर रहा हूँ तो दोस्तों देखिए हमारा जो है बल्ब प्रॉपर ग्लो हो रहा है। इसका मतलब है कि दोस्तों हमारा जो है इसमें दोस्तों जो पुराना वाला एलईडी लगा था दोस्तों वो हमारा जो है ख़राब हो चुका था पूरा। देखिए ये वाला एलईडी दोस्तों इसमें जो है हमारा लगा हुआ था, ठीक है। तो दोस्तों उसकी जगह मैंने जो है नया लगाया तो दोस्तों हमारा जो है सेट ऑन हो गया। अब चलिए दोस्तों इन दोनों स्क्रू ड्राइवर को दोस्तों इसमें जो है सेट करता हूँ और आप लोग को जो है दिखाता हूँ। दोस्तों देखिए इसमें जो है मैं स्क्रू दोस्तों प्रॉपर जो है टाइट कर दिया हूँ। अब चलिए दोस्तों इसका जो है रिफ्लेक्टर कैप को दोस्तों लगाते हैं। तो दोस्तों देखिए ये जो है हमारा ब्लैक ब्लैक हो गया है। चलिए इसको जो है साफ़ कर लेता हूँ और दोस्तों उसके बाद जो है लगाता हूँ। दोस्तों देखिए साफ़ करने पर भी हमारा जो है ये जो है ब्लैक वाला निशान नहीं जा रहा है, ठीक है। तो कोई बात नहीं दोस्तों। तो दोस्तों देखिए मैं इसमें जो है कैप लगा दिया हूँ। अब चलिए एक बार दोस्तों इसको जो है ऑन करके देखते हैं। दोस्तों देखिए इसको जो है ऑन कर रहा हूँ तो दोस्तों देखिए हमारा जो है प्रॉपर अच्छे से दोस्तों ग्लो हो रहा है। एक बार और देखिए दोस्तों, देखिए बिल्कुल दोस्तों नए जैसे ये हमारा जो है चल रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप भी अपना एक एलईडी लाइट को दोस्तों आसानी से रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों जब भी रिपेयर कीजिए आप इसमें दोस्तों अगर जो है ड्राइवर बोर्ड ख़राब हो या फिर एलईडी दोस्तों दोनों को जो है आप नया लगाइए, ठीक है। मेरा कहने का मतलब है कि दोस्तों अगर जो है आपका ड्राइवर बोर्ड ख़राब हो तो दोस्तों ड्राइवर बोर्ड को नया लगाना है, ठीक है। अगर आपका जो है एलईडी ख़राब हो तो दोस्तों आपको जो है अपना एलईडी को नया लगाना है, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप भी अपने जो है एलईडी को आसानी से दोस्तों रिपेयरिंग कर सकते हो। और दोस्तों ये जो है बिल्कुल नए जैसे चलेगा क्योंकि दोस्तों इसमें जो है सामान नया लगा है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे।